नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज के इस सेशन में एक खास टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। किसी Right Angle Triangle के अंदर एक Square बनाते हैं या Equilateral Triangle के अंदर, यानी समबाहु त्रिभुज के या समत्रिभुज के, ठीक है। तो इसके अंदर जो वर्ग बनता है उसकी भुजा निकालने पे क्वेश्चन आता है और बहुत फेमस और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और CONCEPT भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि काफ़ी जगह इस पे क्वेश्चन आ जाता है। जो पहला डायग्राम मैंने लिया आपके सामने, इस पे चार तरीके के क्वेश्चन बन जाते हैं। स्टार्ट करेंगे, पहले CONCEPT समझना। देखिए, आपका इस तरीके से Square बन सकता है, ठीक है, आपका इस तरीके से बन सकता है, इस तरीके से बन सकता है, इस तरीके से Square बन सकता है। ये Equilateral Triangle है, ये Right Triangle है। जब लंब और आधार पर, जब हाइपोटेन्यूज पर यानी कर्ण पर, ठीक है। तो आइए देख लेते हैं। अगर मैं इसे थीटा लेता हूं तो ये 90 माइनस थीटा, ये 90 है, Square है, तो ये कितना आ जाएगा, ये थीटा आ जाएगा, ये 90 होगा, ये 90 माइनस थीटा आ जाएगा, ये थीटा आ जाएगा, ये 90 आ जाएगा, ये 90 माइनस थीटा आ जाएगा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन बनता है इसमें, पहली चीज जो ध्यान रखनी है आपको, चार सिमिलर ट्रायंगल जिस पे क्वेश्चन बन जाता है कि चार समरूप त्रिभुज हैं इसके अंदर, एक बड़े वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला, ठीक है। तो चार सिमिलर ट्रायंगल इसके अंदर बनते हैं जिस पे ये क्वेश्चन बनता है। दूसरी चीज ध्यान से देखिएगा, अगर मैं इसे P लेता हूं परपेंडिकुलर, इसे B लेता हूं, ठीक है, इसे H लेता हूं, ये साइड है A, इसकी साइड है मेरे सामने A, ध्यान से देखिएगा। अब सेकंड चीज पे आ रहा हूं मैं, जो सेकंड क्वेश्चन बनता है आपका, ध्यान से देखिएगा। ये त्रिभुज बड़े त्रिभुज के साथ सिमिलर है, यानी मैं बोलूंगा एम एस बटा ए, थीटा के सामने एम एस, 90 माइनस थीटा के सामने ए, थीटा के सामने पी, 90 माइनस थीटा के सामने बी। तो एम एस की वैल्यू आ गई A into P by B. इसी तरीके से मैं इसे देख सकता हूं, ध्यान से देखिएगा। ये वाला त्रिभुज पूरे बड़े वाले के सिमिलर है, इसमें भी हम वैसे ही देखने वाले हैं। ध्यान से देखिए, अगर मैं देखता हूं 90 माइनस थीटा के सामने क्या है, OT, ठीक है, बटा ए जो थीटा के सामने है। अब 90 माइनस थीटा के सामने क्या है, बी, ठीक है, और थीटा के सामने क्या है, थीटा के सामने P, तो आप बोलेंगे OT बराबर हो गया BA बटा P। ठीक है, अब जो प्रॉपर्टी यहां से निकल के आती है, देखिए पहली इक्वेशन आपकी ये है, दूसरी इक्वेशन आपकी ये है, तो M S into O T अगर मैं करता हूं, O T into M S क्या मिलेगा मेरे को, ए Square मिल जाएगा। P by B, B by P cut जाएगा, ए Square मिलेगा। यानी अगर मेरे को Square की साइड निकालनी है तो O T into M S का रूट करना पड़ेगा मेरे को। ठीक है, तो दूसरा क्वेश्चन बनता है आपका इस पे, इसे मैं और डिटेल में आपके सामने रख देता हूं, आपको समझ आ जाएगा। ध्यान से देखिए, अगर ये Right Triangle है, ये अगर Square बना हुआ है इसके अंदर, अगर ये x है ये y है, ये क्वेश्चन आता है एग्जाम में, सीजीएल वगैरह में बहुत बार आया हुआ है। ये साइड a है, तो a की वैल्यू क्या होगी, रूट x इंटू वाई। ये आपका एक और क्वेश्चन बन जाता है। ठीक है, ये दूसरा क्वेश्चन जो मैंने आपको बताया वो ये बनता है। ठीक है, और सिमिलर ट्राइंगल आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा इसके अलावा वो पूछ लेता है कि ये साइड नहीं दी हुई उसने, उसने P, B और H दिया है, आपको A निकालना है। ठीक है, अगर मैं H की बात करूं, ध्यान से देखिएगा, यहीं पर ही सॉल्व कर देता हूं। अगर मैं H की बात करूं, H क्या है, M S plus O T plus A। ध्यान से देखिए, H किसके बराबर है, A plus M S plus O T। M S क्या था, A P by B, तो मैं बोल सकता हूं A P by B plus ये क्या था, A B by P plus A। और अगर मैं ए कॉमन लेता हूं तो बचेगा क्या, P square plus B square जो कि एच Square होता है, प्लस पी बी बटा पी बी। और अगर मैं ए की वैल्यू यहां से निकालता हूं तो आता है पी बी एच बटा H square plus P B. ठीक है, ये मेरा फॉर्मूला बन जाता है। तो अगर कोई Right Angle Triangle आपको दे रखा है, ये P, ये B, ये H, आपसे पूछा जाता है ये वाले Square की साइड, ये A है, तो फॉर्मूला है ये आपके सामने। इस Square की साइड ऐसे भी पूछी जाती है पी बी एच के साथ, और ऐसे भी पूछी जाती है, ये और ये दे दिया जाता है। तो दो बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है ये। ठीक है, तो पहला मैंने बताया फोर सिमिलर ट्राइंगल होते हैं, कई बार सिमिलर ट्राइंगल ही पूछ लेता है, या फिर इस पे क्वेश्चन बन जाता है, या फिर इस पे क्वेश्चन बन जाता है। एक क्वेश्चन और है स्पेशल प्रॉपर्टी पे, इसकी ध्यान से देखिएगा। एक क्वेश्चन और है स्पेशल प्रॉपर्टी पे, वो बोलता है अगर, एक सेकेंड, ये थर्ड है, अगर आइसोसेलेस Right triangle बनता है, ठीक है, यानी ये Right Triangle है, ये 45 45 वाला, इस पे भी एक क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये जो एरिया ऑफ Square बनता है, एरिया ऑफ ट्राइंगल जो होगा वो 2.25 होगा एरिया ऑफ Square के, ठीक है, ये याद रखना है आपको। जो एरिया ऑफ ट्राइंगल आएगा वो 2.25 टाइम आएगा एरिया ऑफ Square के। ये चौथी प्रॉपर्टी हो गई आपकी, फोर्थ प्रॉपर्टी, ठीक है। तो तीसरी प्रॉपर्टी ये है, दूसरी ये है, पहली मैंने बताई फोर सिमिलर ट्राइंगल, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन एग्जाम में बने हुए केवल इस क्वेश्चन पे, इस डायग्राम पे, ठीक है, इस डायग्राम पे बनने वाले क्वेश्चन। अब ये Square जो है जरूरी नहीं है ऐसा रखा जाए, ये ऐसे भी रखा जा सकता है। अब मैं वो बताऊंगा आपको, देखिएगा ध्यान से। ये आपके सामने अगर ये P है, ये B है, ये A हो गया, ये P माइनस ए हो गया, ध्यान से देखना, ये क्या है, ये B माइनस ए है, ठीक है। अब यहां पर भी आपको सिमिलरिटी मिलने वाली है। कैसे? अगर आप ये 90 लेते हैं, ये भी 90 है, ये भी 90 है, ठीक है। ये एंगल अगर थीटा होगा तो ये भी एंगल थीटा हो जाएगा, ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा, ठीक है। ये 90 माइनस थीटा हो गया। और यहां पर भी मैं क्या देखता हूं, एक, दो और बड़े वाला, तीन सिमिलर ट्राइंगल मिलेंगे यहां पर मेरे को, ठीक है, ये मिलेंगे मेरे को। अब अगर मैं सिमिलरिटी लगाता हूं, ध्यान से देखिए, P बाय B, ठीक है, किसके बराबर हो जाएगा? अगर मैं इस वाले ट्राइंगल में देखता हूं, A by B minus A, ठीक है। अगर मैं इसे इधर ले जाता हूं, ए बी बराबर P B minus P A, और इसे यहां ले आता हूं तो A into P my plus B बराबर हो गया पी बी के, और ए बराबर आ गया P B by P plus B, ठीक है। ये फॉर्मूला बन गया आपका, जो काफी बच्चे याद भी रखते हैं कि भाई अगर Square बना है इसके अंदर तो Square की अगर मेरे को भुजा निकालनी है तो क्या होगी, परपेंडिकुलर इनटू बेस बटा पी प्लस बी। यही हमने पीछे निकाली थी। अगर यहाँ पर देखें तो P B into H upon H square plus P B, ये निकाली थी यहाँ पर, ठीक है। जब Square इस तरीके से बनता है, दोनों ही CONCEPT पे क्वेश्चन आ, ये चार CONCEPT पे क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, ये पांचवा CONCEPT था ये वाला, इस पे भी क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। और कई बार क्या होता है, मैं आपको बताऊं, कई बार क्या होता है, मैंने अपने फाउंडेशन बैच में भी कराया, अगर आप फाउंडेशन बैच के स्टूडेंट हैं तो आप जानते होंगे कि कई बार क्या होता है, वो क्या करता है, ये इस तरीके से दे देता है, ऐसा क्वेश्चन भी मिल सकता है आपको, ऐसा क्वेश्चन भी बन जाता है कई बार, ठीक है। ये आपके सामने एक वैसा Square है ये वाला, और एक ये वाला Square है, ठीक है। कॉम्बिनेशन पे भी बन जाता है। आपको पी और बी दे दिया जाएगा और एरिया पूछ लेगा कि भाई इसका एरिया बताओ और इसका एरिया और इसका एरिया, ठीक है। ये क्वेश्चन बन जाता है कई बार, तो ये मैंने क्लास में भी कराया क्वेश्चन आपको। आगे देखते हैं, आगे ये ध्यान से देखिए, लास्ट प्रॉपर्टी, जब Square अधिकतम से अधिकतम साइज का Equilateral Triangle में हो, समबाहु त्रिभुज में हो, ठीक है। ये Square है मेरे सामने, ये एच है, ये एक्स है। अब ध्यान से देखिएगा, ये क्या मिलेगा मेरे को, एच माइनस ए, ठीक है। ये क्या मिलेगा, ए बाय टू, पूरा ए है तो ये ए बाय टू हो गया। यहाँ पर जो Square है वो Equilateral Triangle के अंदर है, समबाहु त्रिभुज के अंदर है। पिछले केस में Right Angle Triangle में था, समकोण त्रिभुज में था, ठीक है। अगर ये x है तो ये x बाय टू आएगा इतना, ठीक है, ये आ गया। देखिए ध्यान से, अब यहां पर भी आपको एक सिमिलरिटी नजर आ रही होगी, अगर आप ध्यान से देखेंगे बिल्कुल नजर आएगी। अगर ये h है, ये x बाय टू है, ठीक है, तो h बटा x बाय टू, h मैं यहां लिख देता हूं और भी अच्छा नजर आएगा। देखो भाई, ये 90, ये 90, ये एंगल जो होगा वही ये एंगल होगा, तो ये छोटे वाला और ये बड़े वाला सिमिलर होंगे, तो h upon x by two किसके बराबर आएगा, h माइनस ए बटा ए बाय टू के। टू से टू कटा, ए एच बराबर आ गया किसके, x h minus a x. मेरे को वैल्यू निकालनी है ए की, तो a into h plus x बराबर एक्स एच, और यही ए की वैल्यू मैं लिखता हूं तो आ जाएगी एच एक्स बटा एच प्लस एक्स। और इसी को ना मैं याद कर लेता हूं वैसे जैसे मैंने पिछले वाला निकाला था। मैं कैसे याद कर लेता हूं कि ए बराबर एच को क्या बोलते हैं, परपेंडिकुलर, एक्स क्या है आधार, तो ये वही फॉर्मूला बन सकता है एक तरीके से जो पिछला था आपका, ठीक है। ध्यान से देखिए, हमने ये पढ़ा था P B upon P plus B, तो बस ध्यान रखना है आपको पी क्या है, पी है ये परपेंडिकुलर, बेस क्या है ये पूरा बेस। तो इस तरीके से आप इसे याद रख सकते हैं कि पी बी बटा पी प्लस बी एक Square की साइड दे देगा आपको, ठीक है। तो ये था हमारा Equilateral Triangle वाला। तो ये एक प्रॉपर्टी जिसपे क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, ये एक प्रॉपर्टी जिसपे बेस एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है, दो, और बाकी ये चार। ये मैंने इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी बताई है, अगर किसी बच्चे को ये पता होती है तो झट से आंसर आ जाता है उस क्वेश्चन में, मेंस लेवल का क्वेश्चन बनता है इसमें, ठीक है। तो चार ये और दो वो, ठीक है। इसके अंदर भी ध्यान रखिएगा, जब ये दो भुजा गिवन है तो ये आएगा, जब ये अगल बगल वाली भुजा गिवन है तो ये फॉर्मूले से बनेगा, और साथ के साथ चार सिमिलर ट्राइंगल इसके अंदर बनेंगे, ठीक है। तो कोशिश यही है कि जैसे जैसे आपका एग्जाम करीब आ रहा है, आपको जो भी ऐसे CONCEPT हैं जो आप भूल जाते हैं या मिसिंग हो जाते हैं, वो आपको याद कराए जाए, साथ के साथ आपको सिखाया जाए कि भाई क्या क्या छुपा हुआ है, हिडन क्या रह जाता है। तो ये हिडन CONCEPTS हैं जिन पे बेस क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। एक क्वेश्चन भी बहुत बड़ी चीज होती है, दो नंबर का होता है, तो एक क्वेश्चन भी पक्का करना बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं सेशन आपको अच्छा लगा हो। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट सेशन।